सलोक निर्गुन यार यान्या सोप्रब सदा समाल जिन किया तिस्चीत रख नानक निभी नाल निर्गुन यार दा मतलव है गय हे निर्गुन जीव गुना तो सखने जीव ते आनया दा मतलव अन्यान बे समझ तिस्चीत रख नानक निभी नाल कि हे नानक जिसने तेनू पैदा कीता है उन्या अपने चेत देविच याद दे अंदर प्रो के रख क्योंकि उ हमेशा तेरे नाल निभेगा हमेशा तेरा साथ देवेगा जिमें रभी गुन ने सचाई दया आदिक जेडा मनुखे नानू अपने हिरदे विच सोच अंदर प्रो के रख दे याद विच रख दे ता ए जो रभी गुन ने सारी जिन्दगी हर था ते हर समय उस ता साथ दिन दे ने अनू आतमक जीवन दिन दे ने अश्ट पधी रमय्या के गुन चेत परानी रमय्यादा मतलब सोना प्रभु जो जगत दे कनकन अंदर समाया होया है चेत दा मतलव याद कर प्रानी दा मतलव हे जीव हे जीव सोना प्रभु जो जर्रे जर्रे अंदर समाया हुया है उन्नू हमेशा अपनी याद दे अंदर रख उदे गुणानू याद रख उदे गुणानू अपनी जिंदगी विच इंपलिमेंट कर कवन मूल ते कवन द्रिष्टानी द्रिष्टानी दा मतलव वखा दिता केडे मूल तो तेनू की बना दिता यानि मल मूल तो बना के केह सुंदर तेनू बना दिता मा की रकत पिता बिंता रा मूरत सूरत कर आपा रा केस मुढ तू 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 गरब अगन है मां दे गरब दी अगन विच जिनने तैनू बचाया और जेड़ा तैनू विकारां दी आगतों ही बचाई रखदा है। परजोबन पोजन सुख सूध सूध दा मतलब है समझ परजोबन दा मतलब जवान्नी विच ते परजवान्नी दे विच पोजन और सुखांदी सूज बक्षिस करदा है तैनू सूज पैदा हुजन दी तेरे अंदर तेरे अंदर ग्यान पैदा हुंदै। बिर्द पया उपर साख सैन बिर्द दा मतलब बुड़ा सैन दा मतलब सज्जन मित्तर उपर दा मतलब तेरे उत्ते खलो तेने सेवा करनवास्ते सहयोग करनवास्ते जदों तुम बुड़ा हुजन दैं ता तेरी सेवा करन साख मित्तर सज्जन तेरा सहयोग करदेने तेरे उ मुख अप्याओ बैठ को दैन, मुख दा मतलब मुँविच, अप्याओ दा मतलब है चंगे रास्दा एक पोजन, नरम गजा, जो बैठे होई नू तेरे मुँविच चंगे पोजन दिन देने, जिर्स प्रभू दी किर्पा नल, उन्नों चेते रख, एहे नर्गुन, गुन मतलब एथे है उपकार, एगुन हेन जीव, हे प्रभू तेरा कोई उपकार समझदा नहीं, इना चीजां दा शुकराना नहीं करदा, इना चीजां दी कदर नहीं समझदा, बक्ष लिहो ता नानक सीजह, सीजह दा मतलब सफल होए, मुकत होए, हे नानक आख, कि हे प्रभू जे तुँ आप महर करें, ता ए जीव, जीवन मनोरत विच सफल हो सकदा है, ता ए ना विकारां तो ना शुक्रेपन तो छुट सकदा है, जे प्रसाद तर उपर सुख बस हैं, जिस प्रभू दी किर्पा नल, जीव तु तरतीव ते सुखी बसता हैं, एस संसार ते तु सु मान रहा हैं, सुत प्रात मीत बनता संहसें, बनता दा मतलब इस्तरी, सुत दा मतलब पुत्तर, प्रात दा मतलब प्रा, के तु पुत्तर, प्रा, मित्तर और इस्तरी दिनाल हास्ता हैं, पाव के इना देविच मिल के तु खोश रहना हैं, जे प्रसाद पीवें शीतल जला, जिदी महर देनाल तो ठंडा पानी पीन दें तेनू पानी आदिक मिल रहा है सुख दाई पवन पावक अमुल्ला पवन दा मतलब हवा ते पावक दा मतलब आग अमुल्ला दा मतलब अमुल्लक ऽकषर देन्वाली हवा और अमुल्लक आगतु वर्त्रया है ये तेरी सेवा विचने जिएह परसाद पोग हैं सब रसा जिस्ते किर्पा दे नाल तु सारे रस पोगदा हैं सारे सुख मानदा हैं सगल समगरी संग साथ बसा सगल दा मतलव सारे समगरी दा मतलव पदारत किर्पा दिनाल सारे पदारत तैनु लोड़ वर्तन वास्ते मिल देने दीनने हस्त पाम करण नेत्र रसना पाम दा मतलब पैर हस्त दा मतलब हाथ जिस प्रभु ने तैनु हाथ पैर कान अख्छा जीव आधिक आंग दित्तेने तिसेह तियाग अवर संग रचना दा मतलब रुझा हुए मगन हुणा उस प्रभु नो विसार के हे जीव तुम हूरना दिनाल मगन है प्रभु दा शुकराँना ने करदा रब्मी रजाविच नीरिंदा रब्मी गुणादा तार्नी नीहंदा सगों तुविकाराँ देविच रुज्या हुया है माडे कम्मा देविच दुरुज्या हुया है ऐसे दोख मूड अंध ब्यापे ऐसे दोख दा मतलव ऐ हो जे दोश मंदे करम मूर दा मतलव मूरुख ब्यापे दा मतलव फसे हुयने ए मूरुख अन्य जीव पलाईनू विसारन वाले ए हो जे ओगणा दे विच फसे हुयने राबदी कीती नू ना जानके शुब गुणा दे नाल ना जोडके सगों अग्यानी लोक अग्यानता दे अन्य खूव विच पै होए ए हो जे दोश मंदे विच फसे हुयने नानक काड लिहो प्रभ आपे गुरु साब कहने ने हे प्रभू तुँ आप महिर कार ते जीवानू इन आविकारां दे विचों कड लै यानि ओजीव ही निकल देने जो प्रभू दी रजा पाने दे पातर बन देने प्रभू दी रजा विस्तुर के रहमत दे पातर बन जान देने आद अंत जो राखन हार आद दा मतलब मुड तुं अंत दा मतलब अखीर तक यानि जीवन दे शुरूतों मौत तक सारी जिन्दगी जो प्रभू राखी करन दे समरत है बचान वाला है राखी करन वाले तिसस्यों प्रीत ना करे गवार ए गवार मनुखो दे नल प्रीत नहीं पंदा जिदे गुणा नल जुडन करके आत्मक जीवन दी राखी हो सकती है ए उस प्रभू दे गुणा दे नाल प्रीत नहीं पंदा जांकी सेवा नमनिद पावे जिस प्रभू दी सेवा कीतेया यानि जिदी रजा दे अंदर तुरेया नौ निदा मिलजंदियाने नौ ख जानने मिलजंदेने पाव सब कुष प्राप्त हो जंदे तास्यों मूडा मन नहीं लावे मूडा दा मतलब कमला मूरुख ए मूरुख जीव उस प्रभू दे नाल का दे माने नहीं लौंदा रजा पाने दी कीमत नौ नहीं समझदा रभी गुणा नहीं समझदा जोठा कुर सजसदा हजूरे हजूरे दा मतलब हाजर नाजर अंग संग जेडा मालक हर वकत हाजर नाजर है जर्रे जर्रे विच समाया हुया नाल वस्त है तांको अंधा-जानत दूरे अंधा दा मतलव मूरुख अज्यानी बे समझ ए बे समझ मनुख उस प्रभूनु दूर बैठा समझ दे जिमे कीते हो साचखंड विच बेठ जै जन्नत विच बेठ जै जिद हाजर नाजर है अंग संग है हर थांत आ उन्वे बंदा दूर समझदे जांकी टहल पावे दरगाह मान जिस्ती टहल सेवा कीते हैं जिदी रजाविश तुर्यां प्रबू दी दरगादे अंदर मान मिलदा है तिसह बिसारे मुगद अजान मुगद दा मतलब मूरक अजान दा मतलब बे समझ बे समझ अनजान जीव उ उस प्रबू नुविसार बैठते है जिदी गुन गायां जिदी रजाविश तुर्यां रब्बी दरगादे अंदर मान मिलदा है ए अजान बंदा उसे नुविसार बिंदा है सदा सदा एह पूलन हार गुरू साब जी केंदने ए मनुक सदा ही पूलन हार है गलतियां दा प बेयंत प्रबु है और रखन हार है रख्या करन वाला है रख्या करन वाला बेयंत है अनन्त है और जीव दिया अनन्त को लानुई बक्षन वाला है रतन त्याग कोड़ी संग रचे है रचे दा मतलब रुजा रिंद है खुर्श रिंद है रतन दा मतलब जो कीमती चीजा ने रतन हीरे आदिक ते कोड़ी दा मतलब जो आम कोड़िया ने ए बंदा रतन शाड़के ते कोड़िया देना आल रुजा हुया है रतन की ने साथ संतोख दया तरम आदिक ए शुब गुणने रतन ते कोड़िगा की ने एर्खा द्वैश वैर विरोध निंदा चुगली ए कोड़िगा ने स्टोब गुणा रूप रतना नो शड़ के ते विकारा रूप कोड़िगा ने नाल ए बंदा रचया मिच्या रहन्द है रुज्जा रहन्द है साच छोड चोट संघ मचह है मचहा दा मतलब माचधा है जिवेसी के ना बंदा पूई चड़े आए बड़ा मच्या आए पूई चड़ना खोश होना साच नू चट के ते चूटतिन आले बड़ा खोश रहन्द है जो चड़ना सो अस्थिर कर मानने अस्थिर दा मतलब सदा काइम रहन वाला जिस चीज नूँ छड़ जाना है उनुए सदा अटाल रहन वाली समझ बिन दे शरीर नाश्वंत है पदारत नाश्वंत ने एना नुए निस एवी समझ लिया हुया है काम करोद आदिक अउगनातों उपजे हुईरास छिन पंगर ने इनानुस दैमी समझ बिठ है लेकिन साथसन तो खादी काले गुन जड़े निस दैमी ने उनानुए नाश्मान समझ बिठ है जो होवन सो दूर परानने परानने दा मतलब पच्छानना समझना होवन दा मतलब होन हार जो कुछ जरूर होना है जेड़ी चीज टलनी नहीं जो जरूर वापरना है उन्नों किते दुरेड़ा समझ दा है जे में मौत है ता मौत बंदे दी होनी ही होनी है पर बंदा मौत नों पुलाई रखत है जे मौत नों बंदा चेते रखे कि मैं एक दिन मारी ही जाना है ता शायद ए एर्खा द्वैश वैर विरोत तो बचया रहे पर जो कुछ वापरन वाला है उन्नों ये दूर समझ दा है राबदी रजा जेड़ी होकी रहनी है उन्नों ये समझन दा यतन नी करदा छोड जाए तिसका स्रम करे स्रम दा मतलब उद्दम मेहनत खेचल जो तानपद आरथे ने छाड़ जाने ने उन्ना वास्ते खेचल करदा है उद्धम करदा है उनानू संचदा है संग सहाए तिस पर हरे पर जेड़ा हर वेले एदेनाल राखा है रब शोब गोन उनानू पुलाई बैठा है उनानू उे विसार दिनदा है जो चंगा आचरन है, सच्चाई है, इनसानिजत है, इनने हमेशा है दा साथ देने इन अनुकर आई रखद है। चंदन लेप उतारे तो हे चंदन दा लेप तो ओके ला दिन दे गरतब प्रीत पसम संग होए गरतब प्रीत दा मतलब खोते दा प्यार खोते दी प्रीत पसम दा मतलब स्वा खोते दा प्यार हमेशा स्वा दे नाल हम दे जेत उसी खोते दे उते चंदन भी लादे उना उदे पिंदे ते उन जाके स्वा विच लिटना है क्योंकि उन्नु कदर ही नहीं है चंदन दी उन्नु तो ओके लादवेगा ते स्वा दे विच लिटेगा एसे तरह खोते दी बिर्ती वाला मनुख शुब गुणा दे तारनी ना होके ए गंदगी दे विच लेट दै काम क्रोध लो मो आदिक दे अंदर ही लिटे आ रेंदे लिबडे आ रेंदे अंध कूप मेह पतित विक्राल विक्राल दा मतलब डराउना बिक्राल कूप दा मतलब प्यानक खूद अंदर ते पतित दा मतलब हुंदा है डिग्गा हुया जीव माया दे प्यार करके हनेरे प्यानक खूद विच डिग्गे पहने हनेरा अज्यानता करमकांड पाप विकार इस खूद अंदर डिग्गे हुईने करतूत पशू की मानस जात मानस ता मतल मनुख दी जात मनुख दी यानि ये बंदा मनुख श्रेणी विच जम्या है पर काम पशूआ वाले ने जिमेना कुछ पशू बिरतियाने लोब एक कुता जिड़ा है लोब दा परतीक मन्या जन्द है हाथी जिड़ा है हंकार दा परतीक है कां जिड़ा है दा चुबली करन दा परतीक है चूट बोलन दा हर टैम कां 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 करी जानी ता ए बंदे दी जा काम में दे पशुआ वाले ने लोक पचारा करे दिन रात पचारा दा मतल हुंदा है वखावा लोका नू पते ओंदा काम लोका नू लुबा ओंदा काम दिन रात लोका वास्ते वखावा कर रहा है वखावा कर रहा है कि मैं बंदा हाँ काम पशुआं वाले कर दे बार दी तोरते इसने तार्मिक पहनावा पहना हुए पर अंद्रों तर्मी है नहीं वखावे कर दा है बाहर पेख अंतर मल माया बाहर पेख दा मतलब है गया पेश तार्न करना, तार्मिक पहनावे पहनने, तार्मिक पुशाक, मल्दा मतलब मैल, बाहर शरील उते तार्मिक पुशाक है, पर मन्दे अंदर माया दी मैल है, बहुग इनती लोकां दा इहाल है, कि बाहरों तार्मिक पहनावा पहनना है आपको अपने तरम दे हसाब देना लेकिन अंदर इरशा, द्वैश, वैर, विरोध, कोट-कोट के परीबही है अंदर मैल परीबही है, बार पहनावा, तार्मिक है ते इस्तरा कदेवी सनुराबदी प्राप्ती या खुशिदी प्राप्ती नहीं हो सकती छपस नाहें कच करे छपाया जपस नाहें दा मतलव छेपदा नहीं बाहरी पेख दे नाल छपाउन दा यतन कीतियां में मन्दी मैल लोकदी नहीं असलियत लोकदी नहीं असलियत परगट हुजणी है उन किन्ने सारे ऐसियां वड्डियां वड्डियां शक्षियता अख्वान वालियां जिन्ना दा पूरे दा पूरा राज चलदा सी और ब्रह्म ग्यानी आदिक लोग कहिन दे सना जो देलना मिच बेठे ने क्योंकि बुर्याई नहीं न छिपती अंदर लिजो सोच होते कितना किते परगट हो जाने हम दिये बाहर ग्यान ते आन इसनान बाहर वखावे दे तो और ते बंदा तीर्थां दा इसनान करदा है ग्यान दियां गलना करदा है और ते आन दा मतलब समाधियां में लान दे ते नहीं काम कर रहे ने लोग जाता समाधियां लान वाले ने दूजे ग्यान दियां गलना करन वाले मेरे वर गे ते तीजे ने तीर्थां दे उते इसनान करन वाले बाहरी तोर ते लोक ग्यांदियां गहरियां गल्ला कर रहने समधियां ला रहने इश्नान कर रहने अंतर ब्यापे लोब स्वान लोब स्वान दा मतलब लोब रूप कुटा ब्यापे दा मतलब जोर पा रहा है पर मन दे अंदर लोब रुपी कुटा जोर पा रहे है बारो ग्यान दियां गल्ला मीन है तीर्था ते इशनान मी है समाधिगा में लेकिन अंदर लोब अंदर लोब प्रबल होया प्या है अंतर अगन बाहर तन स्वा अंदर तरिशना दी आग गय ते बार शरीर दे उत्ते स्वा मली है किन्ने सारे तुसी रहो जी बाबे देखते हो जिनना दे शरीर दे उत्ते राख मली हुई है लेकिन क्रोद दे नाल परे हुई ने अप इछे दो बाबे आँ दी वीडियो लीक हुई सी ना आपस दे विची उ लड़ पै तेके में एक सो नुवट्टे देख दू जे नुमतलब चिम्टे मार रहे सन लेकिन बार स्वा मली हुई है अंदर त्रिशना दियाग गए ता बारी पे एक दे नाल कदे भी बंदा तार्मिक नहीं हुंदा बारी पे एक दे आरंदे नाल कदे बंदे नुशानती नहीं मिल दी जरूरत है कि अंदर सचाई हुए गल पाथर कैसे तरे अथा गल दा मतलब गल विच अथा दा मतलब जे समुनदर दी डुगाई दे ही पता नहीं गल विच पत्थर बन के जे कुई समुनदर तरना चाहे ते कि में तर लेगा समुनदर विस्ति वैसी नितरया जाना ते गल विच दोट आई मन दा पत्थर लमकाया हुए ते लुबे गई ना गुरु पातिशा जी कहने ने गल दे अंदर काम क्रोध लोब दे पत्थर पाके कि में ऐस समसार समुनदर न उतार जाएगा कि में विकारां तो बाच जाएगा जांके अंतर बसे प्रब आप हुन समस्या दा हल दस रहने कि जिस मनुख दे अंदर प्रबु आप वस्द है जिदे अंदर रभी गुण वस्देने नानक ते जान सहज समार हे नानक आख कि ओ इंसान सहज दे अंदर समाजन देने ओ बंदे आत्मक अडोलता विच्टिक जान देने यानि यो मान बचन और करम करके साच दे तारनी हुजन देने, राबविच समाजन देने सुन अंधा कैसे मारग पावे, सुन ते थोड़ा जा रुक जाना है ते अंधा ते विस्तराम लगाना है सुन अंधा कैसे मारग पावे सुन दा मतलब सुन के मारग दा मतलब राप पावे दा मतलब लबे अन्ना मनुख निरा सुन के के मेरा लब ले हुन जिननों देश नहीं रहा ते ओनों असी कभी है पी एक गों सज्जे नू मुड जेए फिर खब्बे नो मुड़ जाएं, उन्हों पता ही ने लगना पहली लाइट तू सज्जे हो जाएं ते दूजी तो उन्हों लाइट ही ने दिस रही ता निरा सोनके नी न और आए पैसकदा। फिर तक प्रीत निवा सके, मैं अग्यानी अंधा, ताइं तेरे नल प्रीत निवा सकना, जे तू आप मेरा हथ पढ़ें, पाव गुरु में नुग्यान दी दात देवे, कहा बुझारत बुझ है दोरा, इन्हों कहा नहीं पढ़ना, कहा दा मतलब हुझेगा कि थे, ते कहा द मतलब हुंदा है की, बुझारत दा मतलब सैनत, ते दोरा दा मतलब हुंदा है, बोला इन्हों डोरा नहीं पढ़ना, दोरा बोलना है, बोला मनुख निरी सैनत नु की समझे, जे बोले अगे बुझारत पाओ, सैनत करो, ता ओ सैनत नु के में समझेगा, क्योंकि निस कही है तो समझ है पूरा, इनु पौरानी पर ना पूरा, निस ता मतलब रात, पूरा दा मतलब दिन, जे सैनत दे नाल उनु आखी ने रात है, ता ओ समझ जानदा है कि शायद दिन है, शायद दिन है, दो बोले तुरिजन दे संग, ते एक बोले ने दूजे नु कुछ चेया, कित् दा अच्छा अच्छा, मैं समझ जाया, औरे बजार चले है, किन्दा नहीं नहीं, मैं बजार चले है, किन्दा अच्छा अच्छा, मैं समझ जाया, बजार चले है, उनु बोले दा बोला समझ दे ना पाएगा, उनु जे रात कोगे ते दिन समझेगा, कहा बिसन पद गाव तो पी सोर पांग, पांग दा मतलब तूटी हुई, कई यतन करे तामी ओधी सोर तूट जाएगी, उगा नहीं पाएगा कहे पिंगुल परबत परपमन, परपमन दा मतलब पौना, पर दा मतलब उत्ते नहीं है, ये परपमन कठा है, परपमन कहे पिंगुल परबत परपमन, पिंगुल दा मतलब लूला, परपमन दा मतलब पौना, फिरना, जिड़ा लूला बंदा पिंगला है, पहाडां ते किमें पहुँँ सक दैंग, किमें फिर सक दैंग, क्यों? नहीं होत उहां उस गवन उस लूला बंदा जड़ा है उदा पहाडां तक पहुँचने हो सकती करतार करुणा मैं दीन बेंती करे इन करुणा मैं नहीं पढ़ना करुणा मैं कथा पढ़ना है चारेखर करतार करुणा में दीन बेंती करें हे करतार हे दया दिसागर ए निमाना दास तेरे अग्गे बेंती करदा है नानक तुम्री किर्पा तरह हे प्रभू तेरी किर्पा दे नाल में तर सकदा जिमें अन्ना रा ने न लब सकदा क्रली सैनत नल हाथ फड़यां पार लंग जंद है जिमें पिंगला पहाडते नहीं चड़ सकता नो कुछ चोक के ही चड़ा सकता है एमें प्रभू मैं अपने बाल दे नाल जो मेरियां चत्राइंगा ने उनना दे नाल वखावयां दे नाल मैं कदे भी तेरे तक नहीं पहुं मुख दी ऐसी दशा है कि जो प्रभू एदा संगी साथी है उन्हों ए चेते नी कारदा ओएदे चेत्विच नहीं है जो बैराई तास्यों प्रीत जो वैरिये उननाले प्यार कारदा है जिड़े शुब गोनन है उनना नाले दी प्रीत नहीं है ते जिड़े काम करोद लादे के दी आत्मक जीवन दे वैरी ने उनननाले प्यार बनाई बेठा है बलवा के ग्रह पीतर बसे बलवा दा मतलब रेत ग्रह दा मतलब कार रेत दे कार विच वस्थ हैं पाव की जेडाय दा उमर है ना ए रेत दे किनकें वंग तोड़ी थोड़ी खुर रही है ओदे विचे वस रहे है अनंद के माया रंग रस है रंग दा मतलब रंग विच मस्ती विच केल दा मतलब चोज मोजा एदा जीवन नाश उन वाला है फिर वी ए माया दी मस्ती विच अनंद मान रहा है मोजा मान रहा है एदा शरीर खतम हुजान वाला है उमरे दी खतम हुजान वाल लेकिन उपने आपनेट मॉड़ै चीत इस दे मॉर्ख दे मन विच मोड़यूग्ये थंदा शरीलिक मोत वी चेति नहीं hon दी ते माड़े काम कारदेया इंन्नों एवी चेति नहीं आ क्यास विरोध काम गुसा आधिक शूठ बिकार महाँ लोब त्रहो त्रहो त्रहुद थागई चूठ मन्देकरम पारी लालच और धगा फरेब याहू जुगत बिहाने कई जनम कई जनम दा मतलब कईयां दे जनम अनेका जनम गेड़ेने एसे तरीके दिनाल अनेका लोकां दे जनम बीत गयने अनेका लोक एसे प्रीत दे अंदर जनम बिताई जा रहेने जीवन बिताई जा रहेने नानक राख लेहो आपन करकरम हे प्रभू रहमत कर सानु अपनी किर्पा करके इन अविकारां पापां तो बचाले साधा जीवन इन अविकारां विच गरक ना हो जए तुम ठाकुर तुम पह अरदासे नु ठाक कर नहीं पढ़ना ठाकुर तुम पह दा मतलब तेरे कुल हे प्रभू तुम मालक हैं ते साधी जीवां दी तेरे पास ही अरदास है जीओ पेंड सब तेरी रास रास ता मतलब पुंजी पेंड दा मतलब शरीर कि हे प्रभू ए जिंद ए शरीर ए सब तेरी रास पुंजी है ए तू दित्ती हुई है ए तेरी दात है ए तेरे वलो मिली गिफ्ट है तुम मात पिता हम बारिक तेरे हे मालक तुम सड़ा माँ पे हो है असी तेरे बच्चेयां जिमें बच्चेयां दी माँ बाप पालना करदे ने एमें प्रभु सड़े आत्मक जीवन दी राखी करदे क्नेरे दा मतलब बहुत हे प्रभु तेरी मेहर दी नजर विच अनंत सोखन है यानि जो तेरी रहमत दा पातर बाणदा है ओ दी जिन्दगी विच अनेका अनेका सोखन है कोई न जानना है तुम्रा अन्त कोई जीव भी तेरा अन्त नहीं जान दा तेरी शक्ती दा तेरे गुना दा तेरे विस्थार दा तेरा अन्त नहीं जान दा उचे ते उच्चा पगवन्त, उच्चे तों उच्चा है प्रभू, महान तों महान है, सब तों उच्चा है, सब तों उच्चा है प्रभू, उच्चे ते उच्चा पगवन्त, उच्चे तों उच्चा है, महान तों महान है सगल समगरी तुम्रे सूत्र तारी एनु सूत्र नहीं पढ़ना सूत्र क्योंकि अद्धा रारा है तत्ते दे थले सूत्र समगरी दा मतलब पदारत सूत्र दा मतलब सूत्र विच मर्यादा विच हुकम दे अंदर रजा दे अंदर तारी दा मतलब तिकी हुई जगत दे सारे पदारत पूरा संसार ए सब कुछ तेरे हुकम दे अंदर ठिक्या हुया है तेरी रजा और पाने दे अंदर ठिक्या हुया है कुद्रत दे बजवे नेमा विश्टिक्या हुया है तुम ते होए सो आग्याकारी तुम ते दा मतलब ते थू होए दा मतलब जो भी होया है पैदा होया है जो भी चीज होंड विच आई है आग्या कारी दा मतलब तेरे हुकम दे अंदर तेरी रची हुई स्रिष्टी तेरी ही आग्या दे अंदर है तेरी आग्या कारी है पाव तेरी आग्या दे अंदर ए स्रिष्टी काम कार दिये तेरी आग्या विच हुकम विच ही पहदा हुई है और सारी काइनात तेरे हुकम दे अंदर काम कार रही है तुम्री गात्मित तुम ही जानी गात्मित दा मतलब अंदाजा तेरी पहुँच और तेरा अंदाजा तुम केहो जया है केड़ा वड़ा है इस चीज़नों तुम आप ही जान दें तेरा कोई अंत नहीं जान सकता सुन वड़ा आख्या सब को एक एवड वड़ा डीठा हुए सुन सुन के असिकैद नया कि राब वड़ा है पर किड़ा वड़ा है एता सिताई दाज सकते नगेजसी ओधी वड़ाई नू जान लेया हुए यानि ओधी वड़ाई नू कोई जान नी सकता अंतनों को जान नी सकदा अपने आपनों को आप ही जान बै नानक दास सदा कुर्बानी है गुरू अरजन पातिशाजी केंदने ही नानक आख कि जो तेरे सेवक ने जो तेरे दास ने तेरे तो सदा कुर्बान ने तेरे तो वार ने सदके ने ताइस पावन अश्टपदी देंदर प्रबु दियां दातां बक्षिस दाजिकर कीता है और इंसान दियां जिडियां गल्तियां पुल्ला ने उना दा एहसास कराया है असी उना गल्तियां पुल्ला नो शाड के प्रबु दी रजा पाने देविच तुरंदा यतन करना है जी सकतेयां और करतूत पशुकी नो छड़ के असी मनुखा वाली करम करके अपने जीवन नो महान बना सकतेयां गुरुजी रहमत करे असी गुरुजी दी पावन बानी नो आप पढ़िये आप विचारिये समझिये और गुरुबानी मताबक जिंदगी जी के आपने जीवन नो सफल करंदा यतन करिये